ओम श्री साईनाथाय नमः। गुड मॉर्निंग, साई मॉर्निंग। आइए एक नए दिन की शुरुआत करते हैं बाबा के साथ, उनके आशीर्वाद के साथ। बाबा का आशीर्वाद है तो हर चीज़ संभव है। बाबा पर भरोसा रखिए और एक नए जीवन की, नए दिन की, नई उम्मीदों से शुरुआत कीजिए। ज़िंदगी में कितनी भी समस्या हो, समाधान हर चीज़ का होता है और हर समस्या के तीन समाधान भी होते हैं। या तो स्वीकार कर लें, या बदल दें, या छोड़ दें। कई बार जब हम किसी चीज़ को स्वीकार नहीं कर सकते तो बदल देते हैं, और अगर बदल नहीं सकते तो सबसे अच्छी चीज़ है कि उसे ईश्वर पर छोड़ दें, भगवान पर छोड़ दें, बाबा पर छोड़ दें कि जो हमसे नहीं बनेगा वो वही कर सकते हैं। फिर जो हम नहीं कर सकते, जो हम करने की सोच भी नहीं सकते, उसके भरोसा रख सकते हैं, क्योंकि हम तो उनसे तो ज़रूर वो ज़रूर करके देंगे और वो वही करके देंगे जो हमारे लिए बेहतर होगा। वो हमें वो चीज़ कभी नहीं देते जो हमें दुख दे, हमें नुकसान देती है, चाहे वो हमें कितनी ही प्रिय क्यों ना हो। वो वही देते हैं जो हमें लंबे समय तक खुशियाँ देती है। वो वही देते हैं जो हमारे जीवन के लिए बेहतर होती है, हमारे जीवन में खुशियाँ लाती है। भले वो देने में थोड़ी सी देर लगा दे, भले वो देने में थोड़ा समय लगा दे, हमें बहुत प्रतीक्षा करनी पड़े, लेकिन फिर भी उनकी जो बात ही अलग है। उनका निर्णय हमारे निर्णय से कहीं अधिक बेहतर होता है। उनकी योजनाएँ हमारी समझ से तो बाहर होती ही हैं, लेकिन जब वो देते हैं तो बेहतरीन बना कर देते हैं। कोई भी है, लाख गलतियाँ हैं, अपने बाबा से क्षमा मांगिए। हाँ, जीवन में फिर उस गलती को दोहराना नहीं है, उससे आगे बढ़कर अच्छा करना है। बाबा के श्री चरणों में बैठकर अपने द्वारा की गई हर गलती की क्षमा मांगिए, बाबा मुझसे गलती हो गई, हाँ, लेकिन आज के बाद ये गलती दोबारा कभी नहीं होगी, मुझे क्षमा कर दो और अपने इन श्री साईं चरणों में बैठने की आज्ञा दो। बाबा, हम अच्छे हैं, बुरे हैं, भले हैं, जैसे भी हैं, आपके हैं और आपके ही रहना चाहते हैं। हमें आपके श्री चरणों में बैठ के सुकून मिलता है, हमें प्रार्थना करने से सुकून मिलता है। और मैं आप लोगों से ये कहना चाहूँगी कि प्रार्थना करते रहिए। प्रार्थना करना एक बहुत अच्छी बात है। और जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि बाबा के चरणों में की गई प्रार्थना कभी खाली नहीं जाती। जो सच्चे दिल और भाव से प्रार्थना करता है, बाबा उसकी प्रार्थना को ज़रूर स्वीकार करते हैं।
आप अपने लिए भी कीजिए और दूसरों के लिए भी कीजिए। जिनका नाम आपके कानों तक जाता है कि वो व्यक्ति बीमार है, उसके लिए भी प्रार्थना कीजिए कि देवा सबकी हेल्थ ठीक कर दो, सबको सुख दे दो, सबको खुशी दे दो, सबके कष्टों को दूर करके सबकी लाइफ में खुशियों का आगमन कर दो प्रभु, रहम कर दो और सभी सुखी रहें, सब खुश रहें, सब अपना जीवन खुशी खुशी बिताएँ। हमारी आपसे यही प्रार्थना है बस। और फिर जो दूसरों के लिए सोचता है, मालिक स्वयं उसके लिए सोचते हैं, भगवान खुद उसकी रक्षा भी करते हैं और उसके हर काम को बनाने में उसका साथ भी देते हैं। इसलिए घबराने से नहीं, हिम्मत, साहस और भगवान पर भरोसा रखने से हर कार्य सफल ज़रूर होता है। अपने बाबा पर भरोसा रखिए, फिर जिन पर भी आपकी श्रद्धा है, जिनको भी आप मानते हैं, उन पर भरोसा रखते हुए हर कार्य को कीजिए। कोई शंका ही नहीं है कि संभव नहीं होगा, सब कुछ होगा, अच्छे से होगा। इसलिए भरोसा रखिए और प्रार्थना करते रहिए। तो चलिए आज की प्रार्थना के जो नाम है बाबा के श्री चरणों पर रखते हैं। तो आज की प्रार्थना के नाम मैं बाबा के चरणों पर रखती हूँ इस विश्वास के साथ कि हे देवा, आप हमारी श्रद्धा की लाज रखना बाबा जैसे हमेशा रखी है, आज भी रखना। और जो नाम जिनकी सेहत अच्छी नहीं है, जो भी समस्या है बाबा, रहम नज़र करना, दया करना, सभी को खुश रखना। तो आज की प्रार्थना के नाम है संबित कुमार मिश्रा जी, सागर कुमार बच्चा, बच्चा हर्षित, अमित कुमार जी, प्रमोद पंवर जी, आदिति भगत जी, विशु कुमार जी, आंटी देवांजनी मिश्रा जी, बच्चा आर्या आयरा, साक्षी जी and Jaswinder ji, Vinay Kumar ji and all families. बाबा रहम नज़र करना, दया करना, सभी पर कृपा करना, सबके बिगड़े कार्य बनाना, सबके घर में खुशियाँ लाना देवा, और सबको हेल्दी रखना, सबको हैप्पी रखना, और सभी अपने जीवन में हर परिस्थिति का सामना कर सके इतना सक्षम बनाना प्रभु। सभी के घर में सुख समृद्धि बरकत हो, सबका भला हो, सब पर आपका आशीर्वाद बना रहे। हमारी आपकी श्री चरणों में बार बार यही प्रार्थना है। जिनकी सेहत संबंधी परेशानी है बाबा उनकी सेहत सुधर जाए, सेहत अच्छी हो जाए। जिनके जीवन में जिस भी प्रकार की कोई भी चिंता, परेशानी, समस्या कुछ भी है, वो सब कुछ ठीक होकर उनकी लाइफ में खुशियों का आगमन हो। हम आपके श्री चरणों में बैठकर देवा यही प्रार्थना करते हैं कि इस प्रार्थना में जितने भी नाम शामिल हैं वो जल्द से जल्दी आकर अपने अनुभव बताएं कि बाबा सब कुछ ठीक हो गया, सब अच्छा हो गया, सब बेहतर हो गया, जो सोचा नहीं था उससे कहीं अधिक अच्छा हो गया।
और विश्वास रखिए, जैसा आपका भाव होगा, जैसा आप मन में सोचेंगे, विचार लाएंगे, बाबा पर भरोसा रखेंगे, उसी प्रकार के अनुभव आपको आपके जीवन में देखने को मिलेंगे भी। ठीक है, परेशान नहीं होना। बाबा की उदी अपने मस्तक पर लगाकर घर से बाहर निकलिएगा। बाबा की उदी है, बाबा हैं तो सब कुछ अच्छा ही अच्छा होगा। ठीक है, साईं सबका भला करें, बाबा सब पर कृपा करें। और आज साक्षी जी एंड जसविंदर जी की मैरिज एनिवर्सरी है। साक्षी जी एंड जसविंदर जी को हैप्पी मैरिज एनिवर्सरी पूरे SAI DIDAR परिवार की तरफ से। मालिक आप दोनों को सदा खुश रखे, हेल्दी रखे, हैप्पी रखे। आप दोनों का जीवन सदा खुशियों से भरपूर रहे। आप दोनों का हर सपना पूरा हो। मालिक आपके परिवार में भी खुशियों का आगमन लेकर आए। बाबा की कृपा से आपका हर दिन बेहतरीन हो और हर दिन आपकी ज़िंदगी में ढेर सारी खुशियों से भरपूर हो। हम श्री साईं चरणों में यही प्रार्थना करते हैं। और जिनका भी जन्मदिन है उन सभी को जन्मदिन की हार्दिक शुभकामनाएं। साईं आप सबको खुश रखे, सबका भला हो। विश्वास रखिए, विश्वास में बहुत शक्ति होती है। जिन्हें भरोसा है उनके कार्य बाबा को बिना कहे ही बन जाते हैं, कुछ नहीं करना पड़ता। बाबा की पूजा में किसी विधि विधान की कोई आवश्यकता नहीं है। बस मन में बैठा लो बाबा को। कुछ देना है तो स्वयं को दे दो कि बाबा मैं ही खुद ही आपका हूँ, मैं आपको क्या दूँ, सब कुछ तो आपका है, मेरे पास तो सिर्फ कुछ भी नहीं है, मेरे पास तो बस आप हो, आप ही रहना, आपको ही चाहते हैं हम। रहम करो, दया करो प्रभु, और ऐसे ही अपने श्री चरणों में हमें लगाए रखो। तो चलिए आज की प्रार्थना को संपन्न करने के लिए, संपूर्ण करने के लिए बाबा के ही चरणों में बैठकर ग्यारह वचन पढ़ते हैं। जिनकी सेहत अच्छी नहीं है अगर वो भी इस प्रार्थना को सुन रहे हो तो ग्यारह वचन ज़रूर पढ़ना, ठीक है। और जिनकी सेहत अच्छी है वो भी ग्यारह वचन ज़रूर पढ़ना। जिन्होंने प्रार्थना की है किसी के लिए वो भी ग्यारह वचन ज़रूर पढ़ना, जिन्होंने नहीं भी की है तब भी ज़रूर पढ़ना, ठीक है। ज़िंदगी अच्छी है तो और अच्छी हो जाएगी, कोई परेशानी है तो वो दूर चली जाएगी, नहीं है तो कभी नहीं आएगी, ठीक है। चलिए आइए बाबा के चरणों में बैठकर ग्यारह वचनों का पाठ करते हैं और फिर दिन की शुरुआत करते हैं। आइए मेरे साथ मिलकर हम सभी ग्यारह वचन पढ़ते हैं। जो शिरडी में आएगा आपद दूर भगाएगा, चढ़े समाधि की सीढ़ी पर, पैर तले दुख की पीढ़ी पर, त्याग शरीर चला जाऊंगा, भक्त हेतु दौड़ा आऊंगा। मन में रखना दृढ़ विश्वास, करे समाधि पूरी आस। मुझे सदा जीवित ही जानो, अनुभव करो सत्य पहचानो। मेरी शरण आ खाली जाए, हो तो कोई मुझे बताए। जैसा भाव रहा जिस जन का, वैसा रूप हुआ मेरे मन का। भार तुम्हारा मुझ पर होगा, वचन न मेरा झूठा होगा। आ सहायता लो भरपूर, जो मांगा वो नहीं है दूर। मुझ में लीन वचन मन काया, उसका ऋण ना कभी चुकाया। धन्य धन्य वह भक्त अनन्य, मेरी शरण तज जिसे न अन्य, अनंत कोटि ब्रह्मांड नायक, राजाधिराज, योगीराज, परब्रह्म, श्री सच्चिदानंद सद्गुरु साईनाथ महाराज की जय। बाबा की कृपा से आज की प्रार्थना संपूर्ण होती है। बाबा सबका भला करे, बाबा की कृपा आप सभी पर बनी रहे। तो चलिए साईं आशीर्वाद से आज के दिन की शुरुआत करते हैं। और हाँ, सोमवार से बाबा का हम नाम जाप करेंगे और आप सभी मिलकर उसमें सम्मिलित हों और बाबा का आशीर्वाद प्राप्त करें। ठीक है, सोमवार टाइम साढ़े बारह बजे। ओके, ओम श्री साईं जय साईं जय जय साईं, जय साईं राम।